नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इन दिनों बहुत गुस्से में हैं। आखिर गुस्सा भला क्यों न हो? क्या आपने कभी सुना था कि मरे हुए व्यक्ति का तबादला कर दिया गया? जी हाँ, उत्तर प्रदेश पीडब्ल्यूडी यानी लोक निर्माण विभाग व स्वास्थ्य विभाग में जो हाल में तबादले हुए हैं उसमें भारी गड़बड़ी की गई और ये गड़बड़ी जो है उच्च स्तर के अधिकारियों ने की। इसको लेकर के योगी आदित्यनाथ का पारा चढ़ा हुआ है और एक के बाद एक कार्रवाई कर रहे हैं। सबसे पहले जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हैं जितिन प्रसाद, उनके ओएसडी अनिल कुमार पांडे को रिलीव कर दिया गया है। इन तबादलों में उन्हीं की महत्वपूर्ण भूमिका थी और कहा यह जाता है कि इनको केंद्र से लेकर के जितिन प्रसाद आए थे, ओएसडी बनाया था और हर फाइल इन्हीं के हाथों से होके गुजरती थी। इन्हीं पे पैसे लेने के आरोप लग रहे हैं। लिहाजा अनिल पांडे विदा तो हो ही गए हैं, जितिन प्रसाद से ही उनके खिलाफ जांच की सिफारिश कराई गई है। कुमार पांडे को तत्काल प्रभाव से हटाने के बाद पीडब्ल्यूडी के विभागाध्यक्ष व प्रमुख अभियंता विकास मनोज कुमार गुप्ता, प्रमुख अभियंता परियोजना राकेश कुमार सक्सेना, वरिष्ठ स्टाफ अफसर शैलेंद्र कुमार यादव को भी तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। साथ ही लोक निर्माण विभाग के अन्य कार्मिकों पंकज दीक्षित, प्रशासनिक अधिकारी व्यवस्थापन घ वर्ग व संजय कुमार चौरसिया प्रधान सहायक व्यवस्थापन घ वर्ग के विरुद्ध भी अनुशासनात्मक कार्रवाई संस्थित करते हुए निलंबन की कार्रवाई की गई है। जरा तबादलों की इनसाइड स्टोरी सुनिए। जहां तीन साल पहले जान गंवा चुके जूनियर इंजीनियर घनश्याम दास का तबादला किया गया था। जी हां, उनका तबादला झांसी कर दिया गया। इटावा से राजकुमार नाम के शख्स का ट्रांसफर ललितपुर हो गया। पता चला कि राजकुमार तो कोई है ही नहीं। तो अधिकारी और कर्मचारी एक दो साल में रिटायर होने वाले थे, उनका तबादला दूर के जिलों में कर दिया गया। जबकि नियम व परंपरा ये है कि जिनका रिटायरमेंट नज़दीक है उनको पास के जिलों में तैनाती दी जाती है। बता दें कि लोक निर्माण विभाग के इंजीनियरों के तबादले में जो भी गड़बड़ी आई है उसमें लगभग 350 से अधिक इंजीनियर्स का तबादला हुआ था। इसमें 200 अधिशासी अभियंता और 150 से अधिक सहायक अभियंता शामिल थे। इसी को लेकर के शिकायत हुई, जांच हुई, तब जाकर के भांडा फूटा। इतना ही नहीं किया विभाग ने, तबादले की अंतिम तारीख जो 30 जून रख, रखी गई थी उसे अपने मन से बढ़ा करके 10 जुलाई कर दिया। इसके बाद CM योगी आदित्यनाथ तक भ्रष्टाचार की शिकायतें पहुंची, तब जाकर के ये कार्रवाई हो रही है। आपको बता दें कि इससे पहले deputy chief minister Brajesh पाठक के डिपार्टमेंट स्वास्थ्य विभाग में भी तबादलों को लेकर के उन्होंने नाराज़गी जताई थी, उनसे बिना पूछे तबादले कर दिए गए थे। इसको लेकर के उन्होंने चिट्ठी भी लिखी थी, तब जा कर के उस पे उसमें भी जांच कराई जा रही है। और इसी बीच ये पीडब्ल्यूडी का जो तबादला घोटाला है वो सामने आ गया, जिसको लेकर के CM योगी परेशान भी हैं और नाराज़ भी हैं, गुस्से में हैं कि आखिरकार जब पहले ही ताकीद कर दी गई थी कि शासन ऐसे चलाना है जैसे कि साफ में से जाए लोगों में कि साफ़ सुथरी सरकार है, साफ़ सुथरी व्यवस्था है और सबके साथ न्याय होता है, लेकिन हो गया ठीक इसके उलट। इसको लेके जैसे ही अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए न बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.
inkhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।